टे गई में वोल्कम बेक तुथ अन्हांदर विडियो तुस्ता उसके ऊस्थ वारे ओर रहला है अज इस वीडिए आरुकांज के बारे में इस वीडियो में डिसक्राइब करने वारे में छोर्ष तो वीडाइब तो बिच्छी यह इंटरेस्टीं होने वारी है चानल पर नही तो कि आप पुँछ बुक्स हरना चाहते हैं तो वीडियो को डिसक्रिप्शेट्स पर लिंक है विजिद कीजिए तो चलिए दोस्त आज किस वीडियो पुछुर करते हैं Hybridization in Alkenz Hybridization के definition को में पहले समझना चाहिए Hybridization is a phenomenon of mixing and blending of two or more atomic orbital of equal energy to form equal number of new orbitals which have equal energy identical shape and size symmetrical orientation in space new orbital formed is called as hybrid orbital रहनी जो hybridation एक phenomena है जिसमें दो या उससे atomic orbital को equal energy में formed किया जाता है mix किया जाता है इससे equal number of new orbitals बनता है और जिनका energy जो है shape and size जो है वो symmetrical and equal रहता है और इससे एक new hybrid orbital form होता है तो जो hybridization को है उसको तीन तरीका से divided किया जाता है sp3 और tetrahydral hybrid hybridization sp2 और trigonal hybridization and sp जिसे हम कहते है diagonal hybridization तुम देखते कि sp3 hybridization in alkanes नहीं हम देखिंगे sp3 hybridization मतलब in this one s and three p orbitals combined to form four equivalent hybrid orbitals जो sp3 hybrid orbitals है इसमें एक s orbital होता है और three p orbital होता है जो कि energy में form होता है और जो फोर hybrid orbitals हो गए यहां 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 पर तीन तो होगे four hybrid orbitals है जो कि जो अलकेंस है अलकेंस मतलब वहां पर रहते हैं एक carbon and four hydrogen orbital जो की एक टेट्र हाइड्रोन की तरह रहते हैं तो उसके corner की और होते हैं जिससे जिसके जरिए इसे हम जो है टेट्रा हाइड्रल हाइब्रेडेशन कह सकते हैं रहा हाईड्रोन के जो होते हैं छे चनल सालकेंस होते हैं हिए लंकी दए जो कंपॉंड देखलेंगे जो मिथन है तो मीथन मौलेकुल में जो है वो SP3 hybridization होता है क्योंकि इसमें जो है SP3 जो hybridization है मेधन में CH4 होता है CH4 मतलब यह carbon and 4 hydrogen होता है तो 4 hydrogen जो है वो 4 SP3 होता है तो जो 4 SP3 hybrid orbitals होता है वो जो एक से ओवरलाप होता है तो इससे क्या बनता है एक SP3 hybrid orbitals से 1 SP3 1 SP3 1 SP3 तो हो गया 4 SP3 hybrid orbitals और वो जो हाइड्रोजन होता है यह carbon के साथ जो hydrogen अठाच होता है तो उनकी जो यह स और बिटल होता है उसके साथ यह अबरलाप करता है तो इसके इससे क्या बनता है SP3S तो इससे SP3S बनता है यह जो carbon के जो 4 SP3 hybrid orbitals होता है वो दूसरे जो हाइड्रोजन से उसके यह सार्विटल से उसके जो यह सार्विटल है हाइड्रोजन को उससे ओवरलेप करता है तो जिसे बनता है CH bond और जो है इक्समा बांस है और जो है मिथेन के जो carbon hydrogen को जो हैच CH के जो एंगल है वह 109 डिग्री और 28 मिनिट का होता है और इसका जो जो एक्वैलन्ट टू 110 पीम लॉंग और जो है 110 जो जो बॉंड है उसका 110 पीम लॉंग होता इसका लेंग और इसका जो realization energy है वह फोर फिफ्टिन केजी पर जॉल का होता है है तो हम देखेंगे SP3 hybridization of Ethane के बारे में तो हम पहले देखें ने न के तो हम देखेंगे इधेन के ने के बारे में जो इत हैं वह है इतन का जो फॉर्मला है वह है सी तु हेच पाइड तो इसमेंगे जो बहुत हब SP3 hybrid orbitals of one carbon overlap to the SP3 orbitals of other carbon which their inter-nuclear axis to form SP3-SP3 and CC sigma bonds and the remaining SP3 orbitals of each carbon overlap to the 1s orbital of the H carbon along with the inter-nuclear axis 6 SP3S CH sigma bonds then ethereum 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 C or C or carbon carbon which is 2 carbon which is 2 carbon bond which is SP3 and SP3 hydrant orbitals which is one of the other overlap which is the SP3 SP3 and CC bond which is a sigma bond है और remaining जो यहाँ पर एक SP3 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 एक सब्सक्तारिये दूसरे है जो हुद्सरे होता है इसके यस और्वेटल से ओवरलाप करता है यह यह 3 जो कार्बन कार्बन का जो लेंथ है वह 154 p.m. का लेंथ होता है और कार्बन ऐटो港 का 1 10 ho pissed .0 का लेंथ और जो हजच ए कि हिच का जो या इनका जो एंगल होता है वह 109.28 अदग्री तब हम देखेंगे, orientation के बार में, तो orientation in halogenation of alkane, तो जो higher alkane होता है, higher alkane, है तो जिसे हम halogenation करते है, जिस आइसोमेरिक mono-halogen derivative form होता है, और यह जो depends करता है, hydrogen atom present in the molecule, जो alkane, alkane compound होता है, उसके अंदर है, उसके उपर depends करता है कि जो हम उससे halogenation करेंगे, तो वो isomeric Mono halogen derivative Toramкого दो इसी जो गया कि मैं इसी जो रीयक्शन तो हालोगेमum regard तो घृत्म होकर जिस्से जो आच्म होता हैं वो रिप्लेस होता है तो इसी जो सिरल意et in usate हमोता हैं तो इसी जो प्रॉसेस हैं तो इसी जो प्रॉसेस को तो जिससे आइसमेरिक प्रॉदक्ट हॉता है जिसह हम कहते वरिंटेशन तो हम एक्जांपल देखलेंगे यहां पर एक प्रोपेन हैं मीथैन फ्रॉकेन जो की तो यहाँ पर एक प्रोडक्ट बनता है जो कि एन प्रोपेल क्लोरेड है और यहाँ पर है आईसो प्रोपेल क्लोरेड तो एन प्रोपेल क्लोरेड में 45% और आईसो प्रोपेल क्लोरेड में 55% यह यह कि प्रोपेन जब इसे हम हैलोजिनिशन करेंगे तो दो आईसेमरिक प्रो किंग और एलेक्रिसिटी जनेरेशन के लिए इस यूसे यूस यूस करते है फिर इसले नाचरल गास जो मिधन नें निटन है उसे च्छल में उसकरते ईलकेन्स विथ कारबन अटम 508 जो अलकेंस होता है जिसमें 528 करबन अटम सोते हैं जिससे हम फियूल केतार पर उसकरते इं में nine to sixteen carbon होता है जिसे हम डीजल के diesel या फिर फियूल के तर पर उसे हम यूज करते हैं फिर उसे हम LPG के तर पर यूज करते हैं फिर जो 15 carbon होता है उसे हम road surfacing और तरमबर के तर पर उसे हम ओम मुईज़करते फिर बहुत सरे जो ऐ ऑख ऑlles जरे जू अब आल्कन से लोक छ्टम होता जैसे प्रोप नूस्य हम है फ्यूल और होवाट होट यियर बैलन्स जो ह przyर बैलोन्स हो तिसमें उसे फीट के तर पर यूज़ करते हैं और जो पड़ियो प्रिपरेशन के तर पर हमिए उसे उसकते हैं तो बहुत सरे ιूज हैं जिससे हम को को यूज करते हैं तो तो सुमित करते हो कि आज की इस वीडियो आपको पसंद आए होगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें आगर हम अब चैनल पर नहीं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें थांक्स फर वाचिंग